नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मेरे साथ हैं अरविंद जी, जो बिहार जेडीयू के प्रवक्ता हैं। इनसे बात करेंगे गिरिराज जी के बयान पर, क्योंकि उस बयान को लेकर बवाल मचा हुआ है, राजनीतिक घमासान मचा हुआ है। गिरिराज जी ने कहा है कि हमारे पूर्वजों ने गलती की है, जब देश का बंटवारा हुआ तो उसी समय अपने देश के मुसलमानों को पाकिस्तान भेज देना चाहिए।
अब गिरिराज सिंह जी के बारे में मैं क्या कहूँ। अभी सप्ताह दिन पूर्व भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जे पी नड्डा साहब ने उनको तलब करके दिल्ली में बुलाया और नसीहत दिया कि देखिए भाई, आप जो विषवमन करते हैं उससे बचना चाहिए, यानी उनको नसीहत दिया। अब गिरिराज सिंह हैं कि अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के सुझाव को भी नहीं मानते हैं। खुद उनकी पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और वर्तमान एच एम गृह मंत्री जी आदरणीय अमित शाह जी ने स्वीकार किया है कि दिल्ली में हमारी पार्टी के नेताओं के बेवजह के बयानों से हमारी हार हुई है। जब उनकी पार्टी के बड़े बड़े नेता इस बात को अंगीकार कर रहे हैं, मान रहे हैं कि ऐसे बयानों से हार हुई है, ऐसे बयानों से बचना चाहिए, अब गिरिराज सिंह है कि मानते नहीं हैं।
आपको नहीं लगता है कि इससे मुश्किल तो जेडीयू की भी बढ़ेगी ना, आपके सहयोगी हैं,
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, जब उनकी पार्टी के नेता ही उनकी उनको सलाह दे रहे हैं और उन, उन उनको नसीहत देने का काम कर रहे हैं, मैं बता रहा हूँ, तो हमारी पार्टी का उनके साथ गठबंधन है।
लेकिन वो मान नहीं रहे हैं, इसका मतलब क्या है?
और आप एक चीज़ और देखिए कि जब लोकसभा का चुनाव हो रहा था तो गुलदस्ता देकर के मुख्यमंत्री जी के पास जाते हैं और आग्रह करते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, जब तक आप नहीं आएंगे मैं चुनाव नहीं जीत सकता। एक दूसरी बात, श्री नीतीश कुमार जी अपने संसदीय जीवन के पचास वर्ष करीब उनके हो गए हैं। इन पचास वर्षों में कभी भी कटुता भरी शब्दों का, भाषा का प्रयोग नहीं किया, न अपनी पार्टी के लिए, न किसी दूसरे पार्टी के लिए के नेताओं के लिए, न किसी भी समाज के लिए। तो हमारी पार्टी के नेता से उनको सीख लेने की ज़रूरत है और गिरिराज सिंह के ऐसे बयानों का हम लोग नोटिस नहीं करते हैं।
लेकिन ये तो आपकी कमजोरी भी कही जा सकती है ना कि गिरिराज सिंह नीतीश कुमार पर निशाना साधते हैं, अल्पसंख्यकों के खिलाफ आग उगलते हैं और आप कहते हैं कि उनकी पार्टी का मामला है।
सो आप देखिए ना, खुद जे पी नड्डा ने उनको बुला करके नसीहत देने का काम किया।
तो आपकी पार्टी मांग करेगी कि उनके खिलाफ कार्रवाई हो, उनको मंत्रिमंडल से निकाला जाए।
हम लोग हम ये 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 उनकी पार्टी का मसला है, ये उनकी पार्टी का मसला है।
आप आपका मसला नहीं है, आप असहज महसूस नहीं करते हैं?
नहीं नहीं नहीं, मैंने आपको बताया ना, ये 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 उनकी पार्टी का मसला है।
नहीं, इस तरह के बयान से आप असहज महसूस करते हैं कि नहीं? मैं मेरा सवाल सुनिए,
नहीं नहीं, आप जो कहें, आप आप जो हमारा उत्तर सुनिए ना, अरे भाई हमारा उत्तर आप सुनिए ना।
बी जे पी के नेताओं के इस बयान से असहज महसूस करते हैं कि नहीं?
आप हमसे अगर बात कर रहे हैं तो मेरी बातों को प्राथमिकता दीजिए। सवाल यह है कि जब वो इस तरह की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं और उनके पार्टी के शीर्ष नेता उनको हिदायत दे रहे हैं, हाँ क्या फायदा, जब उनको तय करना है, और इस इस राज्य में इस तरह की भाषा का कभी स्वीकारोक्ति नहीं मिली है, इस तरह की भाषा का कभी प्रश्रय नहीं दिया गया है।
क्या फायदा? तो चुनाव में चुनाव में नुकसान भी तो हो सकता है, जैसे दिल्ली में हुआ, आप कह रहे हैं खुद।
और सब फिर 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 उनको उनकी पार्टी के नेता आदरणीय अमित शाह जी और आदरणीय जे पी नड्डा जी उनको झिरकरी लगाएंगे, तब उनको समझ में आएगा।
लेकिन कितना असहज जे डी यू के नेता महसूस करते हैं इस तरह के विवाद।
कोई असहज नहीं, कोई असहज नहीं, इसलिए कि हमारी पार्टी और हमारे नेता इस मामले में आदर्श व्यक्तित्व हैं, आदर्श व्यक्ति हैं, आदर्श राजनीतिज्ञ हैं, आदर्श मुख्यमंत्री हैं कि इस राज्य में इनके रहते हुए कोई भी जनता दल यूनाइटेड का नेता कार्यकर्ता भाषाई मर्यादा का उल्लंघन नहीं करता।
नीतीश कुमार के खिलाफ भी मोर्चा बी जे पी के नेता खोले रहते हैं लगातार। भाई आप कह रहे हैं कि असहज महसूस नहीं करते,
अरे भाई, तो गुलदस्ता लेकर वही तो जाते हैं मुख्यमंत्री जी के पास।
फिर फिर तो गलियाते भी तो हैं।
भाई मैंने कहा ना, ऐसे लोगों को जनता सबक भी सिखाती है, इस बात को अभी ख्याल रखना पड़ेगा। सबक सिखाती है कि नहीं सिखाती है?
तो नेता को और पार्टी को भी सिखाती है, पार्टी को भी सिखाती है।
आप आप बताइए, सबक सिखाती है कि नहीं सिखाती है? अभी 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 सबक सिखाया, उसके बाद आदरणीय अमित शाह जी ने स्वीकार किया ना कि हमको जनता ने सबक सिखा दिया।
नहीं सुधरेंगे तो फिर सबक सिखाएगी जनता।
ज, जनता को तय करने दीजिए ना, जनता मालिक है, जनता मालिक है। ऐसे लोग गुलदस्ता लेकर के जाते हैं।
यानी दिल्ली में जिस तरह से बी जे पी की हार से जे डी यू मजबूत हुआ है बिहार में, मुझे लगता है कि ऐसे विवादास्पद बयान से बी जे पी को नुकसान होगा, आपका कहना है। जे डी यू पर कोई असर नहीं पड़ेगा।
आप फिर अलग अलग चीज़ों को आप देखने का काम कर रहे हैं। यहाँ कोई भी निर्णय सामूहिक नेतृत्व में लिया जाता है। आप देखिए सीटों का बंटवारा लोकसभा चुनाव में कैसे हो गया, दिल्ली में कैसे सीटों का बंटवारा हो गया, हमको दो सीट, एल जे पी को एक सीट मिला। सामूहिक नेतृत्व में हर फैसले होते हैं। भारतीय जनता पार्टी एक संगठित पार्टी है, एक अनुशासित पार्टी है, और अनुशासन से बाहर कोई जाता है तो भारतीय जनता पार्टी ऐसे नेताओं पर लगाम लगाने का काम करती है।
आप नसीहत देंगे कुछ
नहीं,
या सलाह देंगे बी जे पी के बड़े नेताओं को कि कुछ करिए भाई?
सलाह तो उनको अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष का मानना चाहिए। जिस पार्टी की खिदमत कर रहे हैं, जिस पार्टी की सेवा कर रहे हैं, उस पार्टी का सर्वे सर्वा राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी अगर किसी व्यक्ति को सलाह देता है तो उस सलाह पर अमल करना चाहिए, उस सलाह को मानना चाहिए।
तो आपने सुन लिया जे डी यू प्रवक्ता की ये बात। इनका कहना है कि ज़्यादा बोलना महंगा पड़ सकता है। जिस तरह से दिल्ली के चुनाव में बी जे पी को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा है, उसका असर बिहार में भी हो सकता है। लेकिन बिहार में नीतीश कुमार के काम पर जे डी यू या एन डी ए गठबंधन यहाँ पर वोट मांगेगा और विकास ही बिहार का सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा होगा। इसलिए थोड़ा ये आश्वस्त है कि सरकार को कोई नुकसान नहीं होने वाला है, लेकिन असहज जरूर है, भले ये सहजता के साथ उसे स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। आपको ये साक्षात्कार थोड़ा नुकझोंक वाला है, अच्छा लगे तो इस वीडियो को खूब शेयर करिए दोस्तों के साथ। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है। पिछले एक साल में छः लाख से ज़्यादा लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। ग्यारह करोड़ सोलह लाख लोगों ने हमारे चैनल को देखा है। आपका सहयोग समर्थन भी अपेक्षित है।